तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे education gyan यूट्यूब चैनल के अंदर। मैं सौरभ एक बार फिर आपके साथ। आज इसमें हम करने वाले हैं भारत का भू दृश्य। IGNOU का है, एम ए हिस्ट्री है आपका, mhi 8 का हमारा ये सब्जेक्ट है, यानी सेकेंड ईयर का। बाकी की वीडियो जो है आपको फर्स्ट चैप्टर या बाकी की जो अदर चैप्टर्स हैं उनके वीडियो आपको उनके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जाके आप playlist में विजिट कीजिए, आपको वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सारी वीडियो मिल जाएंगी। पहला हम चैप्टर करवा चुके हैं, आज करने वाले हैं हम दूसरा चैप्टर्स। दूसरे चैप्टर का जो नाम है वो है भारत का भू दृश्य। भू दृश्य मतलब क्या होता है? यहाँ जो भू है, भू का अर्थ होता है यहाँ पे भूमि। भू, भू का मतलब होता है भूमि, ठीक है। इसकी हम भूमिका की बात करें सबसे पहले, यानी कि इसकी बेसिक फंडामेंटल्स को पढ़ें या बेसिक चीज़ों को इसके पढ़ें हम, तो यहाँ पे जो है इस वाले चैप्टर्स के अंदर हम देखेंगे इस चैप्टर के अंदर कि हमें जो है ज्योग्राफी बताई गई है हिस्ट्री के उसमें, लेकिन क्योंकि हिस्ट्री में सभी चीज़ें इंक्लूड है और हमारी जो किताब है पर्यावरण के ऊपर ही बताई गई है, पर्यावरण का इतिहास, तो इसलिए इस वाली बुक में जो है हम इस वाले चैप्टर में यहाँ पे उसकी भौगोलिक स्थिति पढ़ेंगे कि भारत की जो भौगोलिक संरचना है, स्ट्रक्चर है, वो किस तरीके से बनाया गया है। जैसा कि सभी को पता है कि भारत जो है उपमहाद्वीप का क्षेत्र है, ठीक है, इसमें हर तरीके की ज़मीन भारत में आती है। तो यहाँ पे जो है उपमहाद्वीप का भौगोलिक क्षेत्र काफ़ी विशाल है, भारत की काफ़ी लंबा चौड़ा है, काफ़ी हिस्से बंटने के बाद भी अभी भी भारत की जो भूमि है वो काफ़ी ज़्यादा विशाल है, जिसमें जो है जटिल भौगोलिक संरचनाएं पाई जाती हैं। भौगोलिक मतलब हमारा सीधा सीधा ज़मीन को लेकर ही होता है, ठीक है। भौगोलिक मतलब जो उसकी ज़मीन है उसमें काफ़ी तरह के हमें स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, काफ़ी चीज़ें उसमें पाई जाती है। जैसे कि हम देख बात करें तो हमारे भारत में जो है अलग-अलग प्रकार की मिट्टी मिलती है हमें, जिससे खेती करने में हमें आसानी होती है, क्योंकि कुछ जो खेती है वो कुछ स्पेशल इलाकों में ही होती है। जैसे हम ठंडे प्रदेश की बात करें तो वो एक क्षेत्र है भारत का, जैसे कश्मीर की बात करें वहाँ पे कुछ ऐसे मसाले उगाए जाते हैं जो बाकी क्षेत्र में नहीं उगाए जा सकते, ठीक है। तो ऐसे ही इसमें मतलब क्या है कि काफ़ी ज़्यादा भौगोलिक संरचनाएँ इसमें हमें देखने को मिलती हैं या फिर पाई जाती हैं। इसके उत्तरी व पश्चिमी क्षेत्र की बात की जाए, ठीक है, उत्तरी और पश्चिमी क्षेत्र या फिर पूर्वी क्षेत्र में बात की जाए तो वहाँ पे हिमालय पर्वत फैला हुआ है। ये तो बात सभी को पता है हिमालय पर्वत वैसे कौन सी तरफ फैला हुआ है, यहाँ बता भी दिया है इन्होंने, उत्तरी पश्चिमी व पूर्वी क्षेत्र में हिमालय पर्वत फैला हुआ है। तथा भारत का दक्षिण भाग है वो मुख्य रूप से पठारी क्षेत्र है। अब देखिए हिमालय पर्वत और पठारी क्षेत्र में अंतर क्या होता है। हिमालय पर्वत जो होता है ये ठंडा है, ठीक है, और साथ साथ में पर्वत से आप समझते ही हैं। पठारी क्षेत्र मतलब होता है जो पत्थर वाला क्षेत्र होता है, होती ये भी पहाड़ी है लेकिन इसमें मुख्य रूप से पत्थर पाया जाता है। जैसे हम हिमालय पर्वत पर जाएंगे तो यहाँ पे बर्फ़ वगैरह या फिर ठंडा प्रदेश थोड़ा आपको देखने को मिलेगा। पठारी क्षेत्र में क्या है कि मुख्य रूप से जैसे पहाड़ के पत्थर आपने गोल गोल से कहीं ना कहीं देखे होंगे, तो वो पठारी क्षेत्र से ही होकर कहीं ना कहीं हमारे पास तक पहुँचे होते हैं।
इन दोनों के जो बीच की जगह है, मध्य मतलब बीच की जगह, वो है हमारी उपजाऊ मैदानी भाग स्थित है। यहाँ पे हम जो है खेती करते हैं और ये छोटा मोटा भाग नहीं है, काफ़ी हज़ारों एकड़ में भाग, लाखों एकड़ में फैला हुआ है। <coughs> भारत में जो है हम बात करें तो विभिन्न वनस्पतियाँ, वनस्पतियाँ से मतलब होता है यानी कि पेड़ पौधे, विभिन्न तरह के यहाँ भारत में पेड़ पौधे देखने को मिलते हैं, मट्टी देखने को मिलती है और ये काफ़ी ज़्यादा जंतुओं वाला देश भी है क्योंकि यहाँ जानवर भी हमें काफ़ी तरह के देखने को मिलते हैं। इन सब चीज़ों को मिला के ही जो है भारत का भूदृश्य तैयार होता है। भारत को जो है भौगोलिक विशेषताओं की दृष्टि से चार प्रदेशों में बांटा गया है। विशेषता मतलब होता है उनके फीचर्स कि भारत को जो है भौगोलिक फीचर्स के रूप में या फिर उसके नज़रिए में जो है चार प्रदेशों में बांटा गया है। पहला बताया गया है उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, यानी उत्तर साइड का पर्वतीय क्षेत्र बताया मैंने आपको भी। दक्षिणी पठारी क्षेत्र, ये सीधा सीधा सिंपल तरीके से यहाँ इन्होंने पॉइंट पे मेंशन किया हुआ है, बाकी आप जिस मर्जी तरीके से लिख सकते हैं। बीच का आता है फिर मध्यवर्ती मैदान, यानी कि मैदानी क्षेत्र जो है। फिर आता है तटवर्ती मैदान और द्वीप समूह। देखिए यहाँ पे एक चीज़ आती है तटवर्ती। तटवर्ती क्या होता है? जो किनारा है, ठीक है। आपने देखा होगा कि भारत के चारों तरफ मतलब काफ़ी हद तक नीचे साइड जो है वहाँ पोर्शन में पानी है, तो उसके जो किनारे वाले क्षेत्र हैं उनको तटवर्ती मैदान कहा गया है। और द्वीप समूह जैसे कि एक टापू हो गया, ठीक है, कोई टापू वगैरह है भारत का छोटा वोटा सा, वो भी भारत में ही आता है, तो उसको हम यहाँ पर द्वीप समूह कहते हैं। असल में जो है उत्तरीय पर्वतीय क्षेत्र को ही हिमालय के नाम से जाना जाता है, जिसे हम अच्छे से जानते हैं, जैसे हमारे हिमालय के जो पहाड़ हैं, ठीक है। उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र को चार भागों में बांटा गया है या फिर चार भागों में बांटा जा सकता है। पहला है ट्रांस हिमालय क्षेत्र। ये ट्रांस हिमालय क्षेत्र नाम इसको इसलिए दिया गया है क्योंकि यहाँ पे जो है थोड़ा मतलब जैसे ट्रांजैक्शंस लगा रहता है, इसलिए इसको ट्रांस हिमालय क्षेत्र नाम दिया गया है। ये क्या है कि मतलब इसमें एक तो लद्दाख आता है, इसके जो आसपास के क्षेत्र हैं, ठीक है। सबसे पहला आता है लद्दाख, दूसरा आता है काराकोरम, तीसरा आता है जास्कर। ये जो है इसकी पर्वत की मतलब एक तरह से श्रेणियाँ हैं, ठीक है। श्रेणियाँ मतलब जैसे कि इनके भाग, एक तरीके से इनके भाग हैं जो कि पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में स्थित है। काराकोरम जो है, काराकोरम श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है, सर्वोच्च मतलब सबसे ऊंची चोटी है, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि काराकोरम एक चोटी है हिमालय के पर्वत की तरह ही, ये जो है भारत की सबसे ऊंची चोटी है, अगर सबसे ऊंची चोटी की बात की जाती है तो। दूसरा आता है वृहत हिमालय। वृहत हिमालय क्या होता है? यह हिमालय की ही एक श्रेणी है, ये सबसे ऊंची श्रेणी है जिसकी ऊंचाई जो है मतलब एक अनुमान के रूप में ही होती है ऊंचाई वगैरह जो है, तो ये लगभग लगभग जो है 6000 मीटर है। जबकि इसकी चौड़ाई की बात की जाए यहाँ पे तो चौड़ाई जो है इसकी 120 से लेके 190 किलोमीटर तक में है, ठीक है। यहाँ किलोमीटर में बताया गया है ये। और साथ साथ में जो है विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो कि एवरेस्ट है, नेपाल में स्थित है। इस, इसी जो है, इसी पर्वत श्रेणी में स्थित है, वो भी बृहत हिमालय के अंदर ही वो आती है। तीसरा आता है हमारा लघु हिमालय। लघु से आप वैसे ही समझ चुके होंगे, ठीक है। इसकी जो है औसत ऊंचाई है 80 से लेके 100 किलोमीटर एवं जो इसकी सामान्य ऊंचाई है अगर हम मीटर में बात करें तो सैंतीस सौ से लेके पैंतालीस सौ मीटर है। पीर पंजाल, मसूरी, मसूरी भी आपने सुना होगा, जैसे मसूरी घूमने गए हैं तो ये सब जो है लघु हिमालय के क्षेत्र में ही आते हैं। साथ साथ में इसमें धौलाधार पर्वत जो है इन्हीं श्रेणी के ही भाग है, इन सब में आता है आपका लघु हिमालय का जो क्षेत्र होता है। चौथे नंबर पर हमारा आता है शिवालिक हिमालय। शिवालिक हिमालय आता है, ये जो है 10 से सिर्फ 15 किलोमीटर चौड़ा है, ये वो सॉरी 10 से 50 किलोमीटर तक चौड़ा है ये, मतलब बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं है, लेकिन 50 किलोमीटर भी बहुत होता है, पूरे के पूरे शहर बस जाते हैं एक तरीके से 50 किलोमीटर में, इतना ही चौड़ा है। और साथ साथ में 900 से लेके 1200 मीटर तक ये ऊंचा है। इसकी जो बीच की जो हिमालय की जो मतलब घाटियाँ हैं वो हैं जैसे कि काठमांडू, आपने काठमांडू का नाम सुना होगा, काठमांडू घाटी इसके बीच की <coughs> इसके बीच के क्षेत्र की है। पश्चिम में जो है इन्हें दून या फिर द्वार भी कहते हैं। जैसे यहाँ पे हम बात करें दून से मतलब होता है जैसे देहरादून, आपने देहरादून का नाम भी सुना होगा। द्वार की बात की जाए जैसे हरिद्वार, तो ये सब जो है शिवालिक हिमालय के पास में ही है। और ये जो हमारा मतलब ये जो है ना शिवालिक हिमालय, ये थोड़ा दलदली और वनों वाला ढका प्रदेश है। दलदली से मतलब होता है कि यहाँ की जो मिट्टी है वो थोड़ी दलदली सी है, और वन मतलब आप समझते हैं कि यहाँ जंगल काफ़ी हद तक ज़्यादा है। ऐसे ही हम बात करें तो हिमालय के उत्तर पश्चिमी जगह या फिर उत्तर पूर्वी छोर की बात की जाए तो वहाँ पे जो है सिंधु व दिहांग गाज मिलते हैं। हिमालय क्षेत्र जैसे मैंने आपको बताया अभी काराकोरम, शिपकिला, नथुला, यहाँ पे और नाम दिए गए हैं जो कि इनके दरे हैं, एक तरह से मतलब इनके पास में ही हैं और इन्हीं के उसमें जब भी नाम आता है तो उनके आसपास में इनको भी इंक्लूड किया जाता है। नथुला हो गया, बोमडिला हो गया, ठीक है, ये इसकी अनेक दरें हैं जो इसके पास में मिलते हैं, यानी कि इसके आसपास में अनेक दरें हमें देखने को मिलती हैं। भारत के जो मध्यवर्ती मैदान है, बीच का जो मैदान है जहाँ पे खेती की जाती है, उसमें जो है सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्री का मैदान भी इसको कहा जाता है। ये सब आपने नाम सुने होंगे, ये नदी के नाम है, ठीक है। और इनको मतलब इनका मैदान भी इनको इनके नाम की वजह से कहा जाता है। ये मैदान जो है हमारे जलोढ़ अवसादों से निर्मित है। जलोढ़ अवसाद से मतलब ये मैदान जो है बनते हैं। आप देखेंगे जैसे जलोढ़ मतलब एक तरीके से होता है, जैसे अब नदी कोई जा रही है, छोटा छोटा पानी जाने लग गया, फिर वहाँ पे ज़्यादा पानी जाने लग गया, तो साथ में जो पानी आता है ना वो मिट्टी को भी अपने साथ लेके आता है हमेशा ही, तो उनसे जो है निर्मित है ये वाले मैदान। और इनमें खेती ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि इनमें जो गार होती है वो उनके अंदर ज़्यादा पोटासियम वगैरह प्राप्त होता है, जिससे पेड़ पौधे ज़्यादा अच्छे तरीके से उगते हैं। इनमें जलोढ़ का निरपेक्ष गहराई तक मिलता है और इन मैदानों में उच्चावच अत्यधिक कम है। उच्चावच मतलब होता है उनकी हाइट जो है वो मतलब लेवल के हिसाब से ठीक है, अधिक अत्यधिक कम मिलती है। <clears throat> अम्बाला, अम्बाला के आपने जैसे अम्बाला भी नाम सुना होगा, अम्बाला भी जगह का नाम है। अम्बाला के आसपास की भूमि इस मैदान में जल विभाजक का काम करती है। अम्बाला के जो आसपास की जो ज़मीन है वो इस मैदान में जल को डिवाइड करने का काम करती है, क्योंकि इसके जो पूर्वी की तरफ जो नदियां हैं बंगाल की खाड़ी एवं पश्चिमी नदियां जो है अरब सागर में जाकर गिरती हैं। धरातलीय विशेषता के आधार पर जो है इन मैदानों को चार भागों में बांटा जाता है। यहाँ पे बात की जा रही है हमारे उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है, मध्यवर्ती मैदान जिसको हम अभी तक बात की जाए थे, उनको चार भागों में बांटा जाता है। पहला आता है हमारा बाबर प्रदेश, ठीक है, भाबर प्रदेश। दूसरा आता है तराई प्रदेश, तीसरा आता है हमारा बांगर प्रदेश और चौथा आता है हमारा खादर प्रदेश, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा डीपली नहीं दिया गया है, छोटी सी चीज़ इसके अंदर दी गई है, इसलिए मैंने आपको सीधे सीधे तरीके से छोटी सी चीज़ें बता दी है। इसी तरह प्रायद्वीपीय पठार जो है प्राचीन गोंडवाना भूमि है, जो आकृति में हमें देखने को त्रिभुजकार मिलती है। ये जो भूमि है हमें त्रिभुजकार देखने को मिलती है, इसके तीनों कोने लगभग लगभग बराबर होते हैं, ठीक है, त्रिभुजाकार ये हमारी भूमि है। इसकी जो हम ऊंचाई की बात करें तो 600 से लेके 900 मीटर तक इसकी ऊंचाई है। साथ साथ में अरावली, राजमहल और शिलांग की पहाड़ियाँ इस पठार की उत्तरी सीमा पर हैं। ध्यान दीजिएगा, ये सिर्फ इसकी उत्तरी सीमा पर है, बाकी सीमा पर ये नहीं है। प्रायद्वीपीय पठार की ढाल जो है उत्तर और पूर्व की ओर है। सोन नदी हो गई, चंबल नदी हो गई, <clears throat> ये इनकी दिशा से स्पष्ट हैं। दक्षिण भाग में इसकी ढाल पश्चिम से पूर्व की ओर है, जो कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी की दिशा में स्पष्ट है, कावेरी की दिशा से स्पष्ट है। दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार अनेक भागों में विभक्त है। दक्षिण का जो पठार है उसको भी काफ़ी भागों में बांटा गया है। इसके अंतर्गत यानी इसके आसपास की जो जगह है, ज़मीन है, उसको हम नाम दे रखा है, जैसे बैतूल हो गया, मालवा हो गया, या फिर बघेलखंड का पठार हो गया, तेलंगाना का पठार हो गया, सीलंग <clears throat> सीलांग का पठार हो गया, हाजरीबाग व या फिर छोटा नागपुर पठार आदि इसमें शामिल किए गए हैं। ये सब मतलब इनके आसपास के क्षेत्र की बात की गई है।
देखिए, प्रायद्वीपीय पठारी भाग के पूर्वी या पश्चिमी दिशा में दो तटीय मैदान हमें देखने को मिलते हैं, जिन्हें जो है क्रमिक रूप से दर्शाया गया है, ठीक है। जिसे हम बात करते हैं, जिसे हम कहते हैं यानी कि पूर्वी तटीय, दूसरा पश्चिमी तटीय मैदान इनको कहा जाता है। तटीय मैदान वो होते हैं जो किनारे में होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था। इसके निर्माण की बात अगर की जाए तो इसका निर्माण सागरीय तरंगों द्वारा हुआ है। सागरीय तरंग मतलब होता है जो नदी होती है, बड़े बड़े होते हैं, उनको हम सागर कहते हैं, जो नदियों से बड़े बड़े होते हैं, काफ़ी विशाल होते हैं, गहरे होते हैं, ठीक है। तो उनकी जो तरंगे हैं, जो तरंगें उठती हैं पानी की, उनके तरंगों एवं अपरदन व निक्षेपण और पठारी नदियों द्वारा लाए जाने वाले अवसाद के जमाव से हुआ है। यानी कि पठारी नदियों के साथ जो पानी आता है, साथ साथ में जो सागर होते हैं, उनकी जो तरंगे लहरें जो उठती हैं, उन सबको एक जमाव करके उन सब जगह का जो है जमाव हो गया एक जगह पे, ठीक है। वो जमा होती चली गई मिट्टी भी और पानी भी, जैसे वहाँ गड्ढा हो गया और उसके बाद जो है वहाँ पे ये चीज़ें मतलब जमा होती चली गई, तब इसका निर्माण हमें देखने को मिलता है। मतलब ये एक तरीके से हम इसको जो है लैगून का निर्माण कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एक छोटी सी ज़मीन होती है, बहुत ज़्यादा छोटी नहीं, जिसमें क्या होता है कि जमा हो जाता है जल, एक गड्ढा टाइप में रहता है और चारों तरफ से बाद में रास्ता उसका बंद हो जाता है, नदी के जिस तरफ से वो आ रही होती है, या फिर जो तरंगे हैं वो उछल के उसके बीच में गिर जाती हैं। उस तरीके से इन चीज़ों का निर्माण होता है। पश्चिमी तटीय मैदानी गुजरात से गुजरात से कन्याकुमारी के तटीय क्षेत्र तक काफ़ी फैला हुआ है। पूर्वी तटीय मैदान पश्चिमी तटीय मैदानों की तुलना में अधिक चौड़ा है। जैसे देखिए हम बात करते हैं महानदी की बात की जाए, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि नदियों के डेल्टाई भागों में इसकी चौड़ाई और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो डेल्टा क्या होता है, मान लीजिए कोई नदी है, कावेरी नदी है, ये इसी में से जा रही है, सीधी जा रही है, तो इसकी चौड़ाई है वो आप देखेंगे कि कम है। लेकिन डेल्टा मतलब ऐसा होता है जैसे मान लीजिए यहाँ से कृष्णा नदी निकल गई और इधर से निकल गई कावेरी नदी, इधर से निकल गई गोदावरी, इधर से महानदी, ठीक है। ऐसे ही जो नदी काफ़ी सारे होते हैं। अब क्या है कि ये बहुत बड़ा एक सर्कल इसने घेर लिया। पहले क्या था कि सिंगल सर्कल इसने घेर रखा था, तो अब जो इसका चौड़ाई होएगी वो पूरी नापी जाएगी, जबकि पहले सिर्फ इतनी चौड़ाई इसकी नापी जा रही थी, ठीक है। तो ये क्या है कि डेल्टा का निर्माण ये करता है। डेल्टा जो होते हैं बहुत बड़े बड़े होते हैं, इसमें काफ़ी सारी नदी जुड़ी हुई होती हैं। इनको मतलब चीज़ तो एक ही है नाम, लेकिन इनको अलग अलग दिया गया है नदी का। कम छटा कटा होने के कारण जो है पूर्वी तट पर प्राकृतिक बंदरगाहों की कमी है। बंदरगाह मतलब चीज़ें ऐसी, वो उन जगह को कहा जाता है वैसे तो मुख्य रूप से कि जहाँ से सामान लोड किया जाता है, जैसे हमारे शिप वगैरह जो होते हैं, जहाज़ वगैरह, उनमें सामान लोड किया जाता है, एक स्पेशल जगह निर्धारित कर ली जाती है कि यहाँ से सामान आएगा और यहाँ पर उतरेगा और यहाँ से बाद में जिस तरीके से भी ले जाया जाएगा वो ले जाया जाएगा, ठीक है। उनको बंदरगाह कहा जाता है। उनकी वहाँ पे प्राकृतिक बंदरगाह की कमी है, यानी कि वहाँ पे ऐसी कोई जगह हमें देखने को मिली नहीं जहाँ प्राकृतिक बंदरगाह बंदरगाह जो है हम उसे कह सकें। कहीं कहीं लैगूनों का निर्माण भी मिलता है। लैगून मतलब वही होता है जो मैंने आपको भी बताया, ठीक है। कहीं कहीं लैगूनों का निर्माण भी मिलता है। लैगून मतलब वही जो नदियाँ आती है, लहरें आती हैं और उसको पानी को जमाव कर देती है, उसको लैगून का निर्माण कहा जाता है। उदाहरण के लिए इन्होंने जो है यहाँ पे चिल्का की एक छोटा सा मतलब उदाहरण दिया गया है। चिल्का हो गया, पुलीकट हो गया, ठीक है, पुलीकट और कोल्लूरू में एक जगह और बताई गई है, इन जगह को यहाँ पे बताया गया है। अब भारत में बात करते हैं हम जलवायु या फिर मृदा वाला मृदा की चीज़ के बारे में, ठीक है, मृदा यानी मिट्टी। तो इसमें हमें भारत में जो है काफ़ी जलवायु और काफ़ी मृदा वाला देश है, मैंने आपको बताया। यहाँ पे जो है उष्णकटिबंधीय वन से लेकर वनस्पतियाँ तक पाई जाती हैं। उष्णकटिबंधीय क्या होता है ये भी हम आपको समझा देंगे। अब जो है इसमें सीधा सीधा तौर पर चीज़ें आती हैं नेचर को लेके, पर्यावरण वाली चीज़ें जो है, छोटी सी वीडियो और बची है बस। जैसे देखिए भारत की जो प्राकृतिक वनस्पतियाँ हैं उनको निम्न वर्गों में बांटा जा सकता है, काफ़ी उनको भागों में बांटा गया है। जैसा मैंने आपको बताया कि काफ़ी भागों में बांटा गया है, तो इसको जो है फिलहाल यहाँ पे छः भागों में बांटा गया है, छः भागों में दर्शाया गया है। सबसे पहले आता है उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन, ठीक है। सदाहरित मतलब होता है कि ये वन वो होते हैं जो हमेशा ही हरे होते हैं। इनमें जो है मतलब जो भी क्षेत्र होते हैं ना वन के हमारे, उनको इन छह भागों में बांटा गया है। सबसे पहले मैंने आपको बताया उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन। ये वन ऐसे होते हैं जो हमेशा ही हरे होते हैं। इनमें जो है एक बारिश का लेवल होता है, बारिश के लेवल को सेंटीमीटर में नापा जाता है। ये हमारा फुट्टे वाला स्केल का सेंटीमीटर नहीं होता है, ये एक अलग इनका फुट्टा होता है, उनसे बारिश को नापा जाता है। तो यहाँ पे जो है 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा के क्षेत्र का ये वन बनता है, जिसे हम मतलब इसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बारिश होती है, जिससे कि पेड़ गले भी ना और पेड़ जो है काफ़ी हद तक हरे भरे रहते हैं। ये इनमें जो है मसालों के बागान के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। इसमें काफ़ी तरह की लकड़ियाँ होती हैं जो कि काफ़ी कड़ी होती है, जो कि मजबूत होती है। अंडमान निकोबार हो गया, द्वीप समूह हो गया, लक्षद्वीप हो गया, ये उन जगह पे ये वन मुख्य रूप से पाए जाते हैं। पश्चिमी घाट हो गया, शिलांग का पठार हो गया, इन जगह पे ये जो है हमें उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन हमें पाए जाते हैं। यहाँ पे जो है पेड़ों की ऊंचाई औसत रूप से नापी गई है, एवरेज जो है हमारी वो 600 मीटर से अधिक देखने को मिलती है। यहाँ पाए जाने वाले जो पेड़ हैं काफ़ी तरह के होते हैं, जैसे कि बांस हो गया, ठीक है, और काफ़ी पेड़ इसमें ऐसे हैं आपने नाम भी नहीं सुना होगा, जैसे महोगानी हो गया, रबड़ का पेड़ हो गया, सिनकोन हो गया, ये कुछ ऐसे पेड़ हैं जो कि वहाँ पाए जाते हैं। और साथ साथ में यहाँ यहाँ अगर हम बगान की बात की जाए तो बगानों के लिए भी उष्णकटिबंधीय जो क्षेत्र होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसके लिए होते हैं, मसालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ मसाले भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। अंडमान निकोबार जो है, अंडमान निकोबार का जो है पिचानवे प्रतिशत हिस्सा इन्हीं वनों से ढका हुआ है। आप समझ सकते हैं कि पूरा अंडमान निकोबार जो है इससे ही ढका हुआ है, लगभग लगभग 95% कम नहीं होता। दूसरा आता है उष्ण उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र, ठीक है। आर्द्र पर्णपाती क्षेत्र जो होते हैं इनमें जो है पहले की में 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती थी, इनमें होती है 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वाले ये क्षेत्र होते हैं। ये भी मानसूनी क्षेत्र होते हैं, लेकिन इसमें क्या थोड़ा सा अलग चीज़ हमें देखने को मिलती है। इनका जो क्षेत्र है वो भी वही है, उत्तर पूर्व के पठार। इसमें थोड़ी सी चेंजिंग हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, हल्की फुल्की सी चेंजिंग। शिवालिक क्षेत्र हो गया और इसके साथ साथ में जो तराई क्षेत्र है वो हो गया और साथ में भाबर क्षेत्र हो गया। एक्चुअली क्या है कि ज्योग्राफी है, थोड़ा समझना इसका मुश्किल है क्योंकि आपने पहले शायद ज्योग्राफी ना पढ़ी हो अच्छे तरीके से। अगर ये तो वैसे इजी चीज़ है पेड़ पौधों के बारे में, तो उम्मीद है इसमें आपको समझ में भी आ रहा होगा। इसमें देखिए काफ़ी तरह के पेड़ होते हैं, शीशम हो गया, आम हो गया, महुआ हो गया, बांस हो गया, सागवान हो गया। ये सभी पेड़ वैसे महंगे महंगे रूप होते हैं। साथ साथ में चंदन का पेड़ हो गया। आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा मूल्यवान होते हैं क्योंकि शीशम की लकड़ी, आम की लकड़ी, बांस की लकड़ी, सागवान का पेड़ जो सबसे महंगा बिकता है लकड़ियों में, ठीक है। तो इसलिए आर्थिक रूप से काफ़ी ज़्यादा मूल्यवान पेड़ हैं जो कि यहाँ पे उगते हुए दिखाई देते हैं। ये फर्नीचर बनाने में काफ़ी ज़्यादा काम आते हैं, रेल के स्लीपर्स बनाने में भी जो है काफ़ी ज़्यादा काम आते हैं, जिसमें सखुआ लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। तीसरा हमारा जो आता है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। ये मतलब ऐसे होते हैं, इनमें वर्षा और कम होती है, इनमें होती है सत्तर से लेकर सौ सेंटीमीटर तक इनमें वर्षा पाई जाती है। यहाँ पेड़ जो है, पेड़ के ऊंचे होने का अभाव मिलता है, यानी कि यहाँ पेड़ जो है कम ऊंचे, लंबाई उनकी कम होती है और साथ साथ में ये थोड़े कम वर्षा वाले क्षेत्र होते हैं। यहाँ पे जो है हमें सूखे वन भी थोड़े बहुत देखने को मिलते हैं, जो ऐसे पेड़ होते हैं ना सूखे इलाके में उग जाते हैं, वो भी यहाँ पे हमें उगते हुए दिखाई देते हैं, जो कि ज़्यादा पानी से ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। सदा हरित वन में वो कभी नहीं हो सकते, लेकिन इसमें हमें दिखाई देते हैं उगते हुए। यहाँ पे जो है काफ़ी मतलब हमें कंटीले पेड़ पौधे हमें दिखाई देते हैं जिनके ऊपर कांटे होते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर चराई की काफ़ी समस्या होती है, गाय भैंसों का चराना वगैरह, उसमें काफ़ी समस्याएं पाई जाती है। चौथा आता है हमारे कंटीले वन वाले झाड़ियाँ। ऐसे भी क्षेत्र जंगल होते हैं, वन होते हैं, जिनमें अत्यधिक अल्प वर्षा के वर्षों से क्षेत्र में ऐसे मतलब देखने को मिलते हैं। जैसे हम गुजरात की बात करें, गुजरात से लेकर राजस्थान, पंजाब हो गया, यहाँ पे इन भागों में ये काफ़ी क्षेत्र है जहाँ पे जो है कंटीले वन या फिर झाड़ियाँ में पाई देखने को पाई जाती हैं। यहाँ पे जो है सत्तर सेंटीमीटर से वार्षिक वर्षा से कम होती है। मध्य प्रदेश का इंदौर हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, वहाँ के पठार मुख्य रूप से जो है तो उन्हीं चीज़ों में हमें मुख्य रूप से देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो है खजूर हो गया, खैर हो गया, बबूल हो गया, कैक्टस हो गया, ये पेड़ हमें ज़्यादा पाए जाते हैं देखने को कंटीले वन वाले जगह पे। मैंने स्थान आपको बताया जाए गुजरात से लेकर राजस्थान, पंजाब वगैरह में। फिर आता है हमारा पांचवा पर्वतीय वन। यह जो है उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन वनस्पतियाँ मिलती हैं। इनके जो ऊंचाई है ना, ऊंचाई बढ़ने पर जो है जल वायुविक परिवर्तन आते हैं, जैसे कि जो <coughs> पानी का और वायु का दोनों का जो परिवर्तन आता है अधिक ऊंचाई होने की वजह से। और ये क्योंकि ये पर्वत के ऊपर होते हैं वन, आपने देखा होगा पहाड़ जो होते हैं उनके ऊपर भी काफ़ी हद तक पेड़ लगे हुए होते हैं, पूरा लगभग लगभग कवर ही होता है, तो वो भी इनको भी वनों में गिना जाता है, उनको ही जो है हम यहाँ पर्वतीय वन कहते हैं। और इनकी जो है ऊंचाई की बात की जाए तो 1500 मीटर तक की इनकी जो है हमें ऊंचाई देखने को मिल जाती है पेड़ की। किसी किसी की हमें 3500 तक की भी देखने को मिलती है। और ये वन भी सदा हरित रहते हैं, यानी कि ये पेड़ भी जो होते हैं इनमें एक तो मतलब हरे ही रहते हैं, हमेशा ही हरे रहते हैं, क्योंकि मौसमी पेड़ भी होते हैं कुछ, वो नहीं होते हैं, ये ये पूरे टाइम हरे रहते हैं। और यहाँ की जो लकड़ी होती है वो मुलायम होती है, जैसे देवदार की लकड़ी हो गई, फर की लकड़ी हो गई, सिल्वर फर की लकड़ी हो गई, चीड़ की हो गई, ठीक है, स्प्रूस की लकड़ी हो गई। तो ये कुछ पेड़ ऐसे हैं जिनकी मतलब काफ़ी सॉफ्ट लकड़ी होती है, ये भी मतलब एक तरीके से बनाने में ही आती है सब चीज़ें, ठीक है। लेकिन भारत की जो मिट्टी है ना उनमें हमें काफ़ी अभाव देखने को मिलता है, जैसे फास्फोरस हो गया, ठीक है, पोटासियम होगा, पोटास हो गया, इन चीज़ों की भारत के उसमें पेड़ों में हमें देखने को मिलती है कमी। ज्वारीय वन हो गया, ये डेल्टाई क्षेत्र में पाए जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, जहाँ पे नदी का ताज़ा पानी होता है और जल समुद्र से गिरता है, यानी कि डेल्टा आपको मैंने समझा ही दिया है, डेल्टा के बगल में ही ये पाए जाते हैं। गंगा नदी, गोदावरी, कृष्णा नदी, इनके निर्माण जो है वहाँ पे सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। इनमें वो, वो पेड़ पौधे उगाए जाते हैं, जैसे हो गया आपका सुंदरी हो गया, केवाड़ हो गया, ऐसे ऐसे कुछ यहाँ पेड़ हैं जो पाए जाते हैं। ये जो है वन समुद्री कटाव को भी रोकते हैं, एक तरीके से बंद करते चले जाते हैं, जो कि समुद्री कटाव को इसमें होने से रोकता है। इनकी जो जल में लकड़ी होती है वो सड़ती नहीं है, काफ़ी लंबे समय तक इसमें लकड़ी वो टिकी रहती है। ये हमारे जो है <coughs> देखने को मिलता है महाराष्ट्र में, हिमाचल प्रदेश में, केरल में, उड़ीसा में, त्रिपुरा में, ऐसे गिने चुने राज्य हैं जहाँ पे राष्ट्रीय औसत से भी कम से कम काफ़ी कम है। भारत में सबसे पहले जो है ये अठारह सौ चौरानवे ईसा में नीति का निर्माण हुआ था, जिसमें संशोधन रखा गया, मतलब संशोधन हुआ बाद में उन्नीस सौ बावन ईसा पूर्व में, उसमें दोबारा संशोधन हुआ उन्नीस सौ अट्ठासी ईसा में। मतलब इनमें इन संशोधन में क्या किया गया था कि वनों की सुरक्षा के लिए विकास पर जोर दिया गया था कि वनों का जो है विकास होना चाहिए। और साथ साथ में ये भी एक प्रकार के सदाहरित वन ही होते हैं। भारतीय भूदृश्य को निश्चित स्वरूप प्रदान करने के लिए मिट्टी को महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि जहाँ मिट्टी सही तरीके से नहीं होगी वहाँ पे आप कैसे पेड़ पौधों को सही तरीके से लगा लेंगे, ठीक है। तो मिट्टी भी काफ़ी तरीके से हमें देखने को मिलती है।
जैसे कि भारत पता ही है विशाल है और ये सब, ठीक है, ये तो वही नॉर्मल सी बात है। तो देखिए मिट्टी जो है आठ भागों में मिट्टी को बांटा गया है, जैसे जंगलों को छः भागों में बांटा गया है, ऐसे ही मिट्टी को आठ भागों में बांटा गया है। सबसे पहले आता है जलोढ़ मिट्टी। ये मिट्टी ऐसी होती है, चालीस प्रतिशत जो भाग है इसमें, मतलब देश का जो पूरे हमारा जो भारत देश है उसका चालीस प्रतिशत भाग जो है जलोढ़ मिट्टी का ही है। पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। इसमें जो है दोनों चीज़ होती है, रेत भी और गाद भी। गाद भी आप समझते हैं, रेत भी आप समझते हैं, ठीक है। इनका दोनों का ही लगभग लगभग बराबरी अनुपात इसमें पाया जाता है। डेल्टाई प्रदेश में भी बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलती है, प्रचुर मात्रा में मिलती है, ठीक है। तो इनकी जो मिट्टी होती है ना, इसमें कैल्शियम कार्बोनेट भी होता है। जलोढ़ मिट्टी में जो है मुख्य रूप से वो मिट्टी आती है जो जैसे कहीं पर बाढ़ आ जाती है तो बाढ़ के साथ जो मिट्टी आती है उसको हम जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं। इन लेकिन जो भारत की जो मिट्टी है ना, मतलब इतने तरीके की मिट्टी यहाँ पे है, आठ प्रकार की मिट्टी भारत में पाई जाती है। लेकिन फिर भी उसके बावजूद हम एक बेसिक रूप से कह सकते हैं कि भारत की जो मिट्टी है उनमें पोटास, फास्फोरस, अम्ल या फिर कार्बनिक तत्वों की जो है कमी होती है और इनमें जो है नाइट्रोजन की कमी भी पाई जाती है। दूसरा आता है हमारा फिर लाल मिट्टी। लाल मिट्टी में क्या होता है, सामान्य रूप से जब भारी वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पे ये पाई जाती है। एक तो देखिए मतलब ये गहरे रंग की होती है, थोड़ा लाल मिट्टी आपने देखा भी होगा, इसमें कंकड़ भी काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं देखने को, और ये जो है ऊंची भूमियों पर ज़्यादा मिलती है और इन पे जो है बाजरा, मूंगफली और आलू की खेती के लिए बहुत अच्छी होती है। जबकि इसमें जो है चावल, रागी और तम्बाकू की सब्जी और साथ साथ में खेती की सब्जियों की खेती भी की जा सकती है। ये थोड़ी घुलनशील लवण वाली होती है। इस मिट्टी में थोड़े लवण जो है वो घुलनशील होते हैं, परंतु फास्फोरस, अम्ल, कार्बनिक तत्व, जैविक पदार्थ, चूना व नाइट्रोजन की कमी भी इसमें पाई जाती है लाल मिट्टी के अंदर। तीसरे नंबर पर आता है हमारा लेटराइट मिट्टी। ये अधिक जल वाले वर्षा क्षेत्र में होता है। इसमें चूना व सिलिका के आपस में घुलने से इसकी उत्पत्ति होती है। जब दो प्रकार की इसमें चीज़ें घुल जाती हैं तब जो है लेटराइट मिट्टी की उत्पत्ति होती है। ये जो है इसमें सामान्य रूप से अगर हम बात करें तो झाड़ और चारागाह क्षेत्र है। झाड़ वही मतलब जो जानवरों के काम आता है इसमें। लेकिन कहा यह जाता है कि अगर हम इसमें उर्वरक डालें या खाद वगैरह कुछ डालें तो इसमें जो है हम चावल, रागी, काजू की भी खेती हम आसानी से कर सकते हैं। लेकिन इतने बड़े क्षेत्र में खाद डालने का जो मतलब बहुत ही बड़ा काम है, इसलिए शायद ये अभी तक कोई यूज़ में कमी ली जाती है। लेकिन इसमें जो है लोहा, एल्युमिनियम ऑक्साइड की प्रचुरता मिलती है। साथ साथ में नाइट्रोजन, पोटास व चूना आदि तत्वों की कमी भी इसमें हमें देखने को मिलती है लेटराइट मिट्टी में। चौथा हमारा आता है जंगली मिट्टी, ठीक है, जंगली व पर्वतीय मिट्टी। इसमें क्या है कि हमारा इसमें भी मतलब हमें इन चीज़ों की काफ़ी चीज़ें देखने को मिलती हैं और ये मिट्टी भी ऐसी है, इसमें मतलब कृषि हो गई, उर्वरक डालने पर इसमें आवश्यकता होती है। भारी वर्षा वाले क्षेत्र में यह मिट्टी हमें देखने को मिलती है। ये जो होती है जंगली और पर्वतीय मिट्टी, इसमें चाय, कॉफ़ी, मसाले और उष्णकटिबंधीय फलों की जो खेती है वो संभव है, यानी कि जो हमेशा हरे रहते हैं। और इसमें भी कमी पाई जाती है पोटास की, फास्फोरस की और चूने की कमी इसके अंदर पाई जाती है। फिर आता है हमारा काली मिट्टी। काली मिट्टी देखिए मुख्य रूप से जो है कपास के लिए बहुत अच्छी होती है, या कपास यानी कि जिसे हम कहते हैं कॉटन, कॉटन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। इस मिट्टी का कलर होता है काला, लेकिन सफ़ेद सफ़ेद कॉटन इसमें बहुत ही अच्छी लगती है। काली मिट्टी जो है थोड़ी वैसी होती है चिकनी मिट्टी टाइप की, जो कि गीली होने पर काफ़ी चिकनी सी हो जाती है और सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं। और ये जो है अपने अंदर काफ़ी हद तक पानी को एब्जॉर्ब करके रख लेती है। इसमें मुख्य रूप से जो है कपास को बोया जाता है, लेकिन मोटे अनाज जैसे चीज़ें भी इसके अंदर बोई जा सकती हैं। तिलहन हो गया, सूरजमुखी हो गया, खट्टे फल हो गया, इन सभी चीज़ों की इसमें खेती की जाती है। इस मिट्टी में जो है लोहा, चूना, पोटास, कैल्शियम, मैग्नीशियम, कार्बोनेट प्रचुर मात्रा में होता है, ठीक है, इस काली मिट्टी में। लेकिन इसमें जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक तत्वों की कमी इसमें भी पाई जाती है। उसके बाद आता है शुष्क व मरुस्थलीय मिट्टी, ठीक है, मतलब इसमें कुछ खास नहीं होता। इस मिट्टी में बालू की मात्रा अधिक होती है और यहाँ पे जो है बाजरा और ज्वार जैसे मोटे अनाज उगाए जाते हैं और इसमें कुछ नहीं होता, ठीक है। शुष्क मिट्टी थोड़ी सूखी होती है वाली मरुस्थलीय मिट्टी जो है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा लवणीय व क्षारीय मिट्टी। लवणीय व क्षारीय मिट्टी जो होती है इसमें सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम की अधिकता के कारण ये काफ़ी खरी और क्षारीय होती है। ये खेती के लिए मतलब उपयोगी नहीं है। इसमें मतलब नमक काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है एक तरीके से, मतलब नमक खाने वाला नहीं होता, लेकिन जो उसे थोड़ा ख़राब कर देता है। तो वैसे तो ये जो है कल्लार हो गया, काल हो गया, चौपेन हो गया, ऊसर हो गया, रेहे हो गया, इन प्रदेशों में मिट्टी पाई जाती है, इसमें बिल्कुल खेती नहीं की जाती है। फिर आता है लास्ट में गीली और दलदली मिट्टी। इसका निर्माण आपको पता ही है, काफ़ी जो मिट्टी ऐसी है ना जो जो कार्बनिक तत्वों को अपने अंदर जमा कर रखती है, उनको नीचे नहीं जाने देती है, तो उसके हिसाब से गीली और दलदली मिट्टी का निर्माण होता है। और साथ साथ में जल जमाव के कारण भी ये गीली मिट्टी और दलदली मिट्टी का हमें देखने को मिलता है जमाव, ठीक है। इसमें क्या इसकी जो लवणों की जो क्षमता होती है वो काफ़ी घुलनशील होती है इसमें, लेकिन इसके अंदर भी हमें फास्फोरस और पोटास की कमी देखने को मिलती है। लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी धान की खेती के लिए काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि धान की जो खेती है वो थोड़ा दलदली क्षेत्र में होती है। तो इतना ही है मिट्टी के बारे में। तो भारतीय मिट्टियों में जो है सामान्य रूप से हम बात कर सकते हैं कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की कमी होती है। ये तो हमें हर मिट्टी के अंदर ही देखने को मिल रही है। भारतीय भूदृश्य के सामाजिक अवबोधक की जाँच पड़ताल करने के लिए इसकी भौतिक विशेषताएं एक आदर्श पृष्ठभूमि प्रदान करती है। प्राचीन काल से लेकर औपनिवेशिक काल तक की बात की जाए तथा भारत समाज में होते आए उत्सर्जन सामाजिक अवबोधक का कारक है।
भारतीय भूदृश्य के क्षेत्र विशेष की पहचान, वहाँ की संस्कृति व प्रथाओं की जानकारी प्राचीन व मध्यकालीन साहित्यों से हमें देखने को मिलती है। तो देखिएगा इस चैप्टर पूरा समाप्त हो चुका है, वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, मैंने नहीं सोचा था इतनी लंबी हो जाएगी, तीस मिनट की वीडियो हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है बनाने में। अगर आप यहाँ तक पहुँच चुके हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कुछ समझ ना आया हो, वैसे थोड़ा हार्ड चैप्टर नहीं था ये, लेकिन क्या है कि हिस्ट्री पढ़ने वाले स्टूडेंट ज्योग्राफी में थोड़ा उलझ जाते हैं। एक्चुअली क्या है कि ज्योग्राफी सब्जेक्ट ही अलग है, ठीक है। जो थोड़ा वीक होगा ज्योग्राफी में उसको थोड़ा समझने में दिक्कत हुआ होगा। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत हुई हो तो आप कमेंट बॉक्स ओपन है, पूछ सकते हैं। वीडियो कर दीजिएगा शेयर, चैनल कर दीजिएगा सब्सक्राइब। इस वीडियो में इतना ही था, मिलेंगे जल्दी ही अगली वीडियो में। Thank you guys.